तेग बहादुर अस्पताल में आज S C S T act के विरोध में, जो मैं बता दूं पहले आपको कि माननीय न्यायालय ने S C S T act के अंदर जो संशोधन किए हैं उसको नकारते हुए आज गुरु तेग बहादुर अस्पताल में एक मीटिंग हुई है जिसके अंदर बहुत सारे निर्णय लिए गए हैं जो भविष्य में कहीं ना कहीं माननीय Supreme Court द्वारा जो S C S T act के अंदर जो तब्दीलियां की गई हैं उनको ना मानने का एक फैसला यहाँ पर लिया गया है। हमारे साथ हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी से पूजा कांत, जो युवा हैं, महिला होने के नाते जो एज है उनकी, स्टूडेंट हैं डी यू की, जो एज है उनकी कहीं ना कहीं घूमने फिरने की है, पिक्चर देखने की है, कहीं ना कहीं दोस्तों के साथ मटर गश्ती करने की है, लेकिन आज वो इस यंग एज में होने के बावजूद भी बहुजन समाज को अपना समर्थन और सहयोग देने के लिए आई हैं। आइए बात करते हैं पूजा से। पूजा, क्या वो वजह है जो आप यहाँ पर आए और आपने इस पूरे जो ये प्रकरण हुआ आपने उसको पूरा ध्यान से सुना, आप क्या कहती हैं इस बारे में, अपना राय दीजिए पहले तो।
क्योंकि मैं मैं इस चीज़ से प्रताड़ित हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर आई हूँ।
जी।
क्योंकि हम दलित हैं, हम नीची कास्ट से आते हैं, तो ऊंची कास्ट वाले कैसे हमें बचपन से ही डिक्लाइन करते हैं, हमें पीछे कर रखते हैं। तो इस वजह से इन सब चीज़ों को जो थोड़ा बहुत हमें संविधान ने वो अधिकार दिए थे उसी को हमारे अधिकार को कम किया जा रहा है। तो इसलिए मैं अपने अधिकार जानने के लिए यहाँ पर आई थी।
पूजा ने कहीं ना कहीं एक गांधी जी का उदाहरण लिया है। अगर गांधी जी को ट्रेन से नहीं फेंका जाता तो शायद वो भारत के अंदर क्रांति नहीं कर पाते। मतलब अगर गांधी जी सजग नहीं होते उस दिन उनको ट्रेन से नहीं फेंका जाता। पूजा, आपके साथ जो घटना घटी, मीडिया आपके साथ, आप बताएं क्या हुआ आपके साथ में?
हाँ जी, एक्चुअली सिक्स मंथ पहले हमारे घर में ही जो है, जो दूसरी कास्ट के जो ऊपर अपर कास्ट के लोग थे वो हमारे घर में घुस आए, मुझे मारा, मेरे साथ छेड़खानी की, मेरी मम्मी को पीटा, मेरे भाई को पीटा और उल्टा उन्होंने हमारे पर ही एफ I R कर दी।
जी।
मेरे चारों भाइयों के जो भाई यहाँ पर नहीं थे उनके खिलाफ एफ I R कर चुके हैं, तीन सौ आठ का मुकदमा डाल चुके हैं और सारे के सारे पुलिस जो यू पी पुलिस है वो सारे के सारे रात दिन हमें ही प्रताड़ित करते हैं, मेरे भाई को उठाने की।
पूजा, आप दिल्ली रहते हैं, मामला यू पी पुलिस के हाथ में कैसे है?
हाँ जी, उन्होंने पैसे दे के मुझे नहीं पता किस तरीके से कराए। हम हमारा सब कुछ, हमारी रजिस्ट्री, हमारा आधार कार्ड, हमारी सब चीज़ें दिल्ली की हैं और ये court सब कुछ चल रहा है यू पी में। और यू पी जो जो court थे उन्होंने जजमेंट भी दे चुके हैं उनके एक सौ छप्पन तीन पर, और हमारी एक सौ छप्पन तीन अभी तक पेंडिंग पड़ी है, हमें पे कोई अभी तक काम नहीं हुआ है।
तो जो आज का जो S C S T act के विरोध में जो आज ये मीटिंग हुई है, जो सभा हुई है, आपको क्या लगता है अगर ये सभा सफल होती है, कहीं ना कहीं किसी निर्णय पर पहुंचती है, तो आपको न्याय मिल पाएगा?
हाँ जी, हाँ, यही तो हमारा आखिरी आखिरी रास्ता था। अगर ये भी बंद हो गया, ये भी इनको मतलब ये भी हो जाएगा तो हम तो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, हमें तो लोग ऐसे ही प्रताड़ित करते रहेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारी जो कम्युनिटी के लोग हैं वो भी उनका साथ देते हैं, क्योंकि वो उनसे हमेशा दब के रहते हैं, उनकी विचारधारा दबी हुई है कि नहीं नहीं वो तो पंडित है, नहीं नहीं वो तो पंडित है, ऐसे करते रहते हैं। मतलब सारे के सारे लोग वो मानसिक रूप से दबे हुए हैं, आर्थिक रूप से तो छोड़ो, वो मानसिक रूप से दबे हुए हैं और मानसिक रूप से इतने दबे हुए हैं कि उनके खिलाफ बोलना भी नहीं पसंद करते लोग। जिन दहाड़े पीट देते हैं, कुछ नहीं कर देते हैं, लोग बोलने को तैयार नहीं है, कोई गवाही देने को तैयार नहीं है।
साथियों, ये हाल है दिल्ली का। दिल्ली के बाहर बाकी के अट्ठाईस राज्यों में महिलाओं के साथ क्या होता होगा आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आगे भविष्य में देखेंगे पूजा से, फिर हम दोबारा मिलेंगे क्या पूजा के साथ न्याय हुआ या नहीं हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद।